हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? आज मैं बनाने जा रही हूँ मैगी। नॉर्मल मैगी तो सभी लोग खाते हैं, पर आज मैं कुछ डिफरेंट स्टाइल में बनाऊँगी। कच्ची मैगी को बाउल में निकाल लिया है और पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। पानी हमारा लगभग गर्म हो चुका है तो इसमें मैं सारी मैगी डाल दूँगी। मैगी को पाँच से दस मिनट तक कुक होने देना है। आजकल सर्दियों के मौसम में मुझे इस तरह की मैगी खाना बहुत पसंद है। आप भी इसे घर पे बना के ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब हम इसे ढक देंगे और कुछ देर के लिए पकने के लिए रख देंगे। ये हमारी सब्जियाँ हैं, इन्हें हम बारीक बारीक काट लेंगे। सब्जियों को पतला और लंबा ही काटिएगा। मैगी हमारी बॉयल हो चुकी है, मैंने इसे छन्नी में निकाल लिया है। ध्यान रखिएगा, मैगी को ओवर कुक नहीं करना है, वरना खाने में ये बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। अब एक पैन में तेल डालेंगे। मैंने दो बड़े चम्मच तेल लिया है। अब मैंने अदरक को बारीक बारीक काट लिया है और एक हरी मिर्च ली है। इस मैगी को बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाती है। अब हमारा तेल गरम हो चुका है और हमने इसमें थोड़ा सा जीरा डाल दिया है। अब हम इसमें अदरक डालेंगे। अब थोड़ी देर इसे पकने देंगे। जब हमारी अदरक थोड़ी ब्राउन कलर में हो जाएगी तब हम इसमें एक हरी मिर्च डाल के पकाएँगे। अदरक का कलर थोड़ा ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। जिनको ज़्यादा तीखा पसंद है वो इसमें पिसे लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। अब हम कटी हुई सब्जियाँ ऐड करेंगे और थोड़ी देर इसे चलाएँगे। सब्जियों को थोड़ी देर ढककर पकाएँगे जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। सब्जियाँ थोड़ी पक चुकी हैं। अब हम इसमें टमाटो केचप ऐड करेंगे। अब मैंने थोड़ी सी चिली सॉस ऐड की है। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो ज़्यादा चिली सॉस ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने सोया सॉस ली है, थोड़ी सी सोया सॉस ऐड करी और अब इसे अच्छे से मिक्स करें। थोड़ी देर भूनने के बाद अब हम इसमें बॉयल की हुई मैगी ऐड करेंगे। अभी हमने इसका मैगी मसाला यूज़ नहीं किया है तो अब लास्ट में इसमें मैगी मसाला ऐड करेंगे।
मैगी मसाला डालने के बाद अब हम कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और हाँ, मैंने इसमें नमक बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। अलग से नमक इसमें ऐड नहीं करना है क्योंकि ऑलरेडी मैगी मसाला में नमक बहुत ज़्यादा होता है। तो ये हमारी रेडी हो गई है मैगी बनके। अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे। आजकल सर्दियों के मौसम में इस तरह की मैगी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और सब्जियाँ भी सारी आती हैं। तो आप भी अपने घर पे ये बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.